हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आपने materpannerkisbji तो बहुत खाई होगी, लेकिन एक बार इस तरीके से ज़रूर बना के देखिएगा, बिल्कुल ही सिंपल तरीके से, लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी, जो खाने का स्वाद बढ़ा दे। इधर मैंने पनीर लिया है, 250 ग्राम पनीर लिया था मैंने, इनको छोटे पीस में काट लिया। पीस आप अपने हिसाब से रख सकते हो। इधर मैंने मटर ली थी, एक कटोरी मैंने मटर ली है ये। उसके बाद ये आ, उसके बाद मैंने लिया है यहाँ पे प्याज। ये इसको मैंने लंबा लंबा मोटा मोटा सा काट लिया था। टमाटर लिया है, इसको भी रफली चॉप कर लिया था। lahsun ki kaliya ली है, लहसुन नहीं खाते हो तो आप इसको आप इसको सब्जी में नहीं यूज कीजिए। इधर मैंने और इधर मैंने लिए हैं अदरक का टुकड़ा छोटा सा। उसके बाद अब क्या करेंगे कि इधर मैंने देखो सूखे मसाले भी लिए हैं, दो तेज पत्ते लिए हैं, दो लौंग लिए हैं और दो sabut laal mirchi ली हैं। उसके बाद क्या करने वाले हैं कि हम मिक्सी में इसको प्याज को डाल के बिल्कुल प्याज और लहसुन और अदरक को डाल के इसमें मैं पानी, दो चम्मच पानी डाल दूँगी। पानी ऐड करने के बाद इसको मैं पीस के इसका पेस्ट बना लूँगी। देख लीजिए इसको मैंने पेस्ट बना लिया है प्याज का। उसके बाद क्या करने वाले जो हमारे टमाटर थे हम उसको भी उसका भी हम पेस्ट बना लेंगे यहाँ पर। उसके बाद क्या करेंगे कि हम यहाँ पर रखेंगे अपनी कढ़ाई गैस पर गर्म होने के लिए। कढ़ाई में मैंने डाल दिया सरसों का तेल दो चम्मच। आप सरसों की जगह कुछ भी यूज कर सकते हैं, कर सकते हैं। उसके बाद हमारा देखिए तेल गर्म हो चुका है, तो इसमें डालने वाली हूँ मैं सबसे पहले तेज पत्ते। तेज़ पत्ते डालने के बाद इसमें डालूँगी मैं sabut laal mirch। इनको थोड़ा सा होने के बाद इसमें डालने वाली हूँ दो काली मिर्ची। ये वाले मसाले अच्छे से हो जाएंगे। इस तरीके से अच्छे से होने के बाद इसमें मैं डाल दूँगी फिर एक छोटी चम्मच जीरा। जीरे के डालने के बाद इसमें मैंने जो प्याज को लहसुन और अदरक का पेस्ट बनाया था उसको डालने के बाद इसको अच्छे से चलाएंगे। गैस की फ्लेम हमें धीमी रखनी है और धीमी रखने के साथ साथ इसको हमें भूनना है जब तक कि ये हल्का सुनहरा ना हो जाए। इसी तरह से हम इसको चलाते रहेंगे क्योंकि फिर हमें नीचे लगने का डर रहता है। इस तरह से चलाती हूँ, हमारी प्याज अच्छे से भुन चुकी है, आपको दिख भी रही होगी, इसका कलर भी चेंज हो चुका है। प्याज अच्छे से भुन चुकी है तो इसमें डालने वाले हैं हम टमाटर का पेस्ट जो कि हमने पीस कर रखा हुआ था। इसको भी हमने इसी तरह से प्याज में अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसमें डालने वाले हैं हम अपने मसाले। इसमें मसाले में मैं डालूँगी आधा चम्मच haldi powder डालने वाली हूँ इधर मैं।
उसके बाद डालूँगी इसमें लाल मिर्च। लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के अनुसार डालिएगा और नमक भी आप अपने हिसाब से डालिएगा, आपको कम या ज़्यादा कैसा पसंद है। उसके बाद एक छोटी चम्मच मैंने डाल दिया dhaniya powder, बस। इसके अलावा इसमें और कोई भी मसाला नहीं जाएगा। अब इनको मसालों को हमें अच्छे से चलाते हुए भूनना है जब तक कि हमारे मसालों में से तेल अलग ना हो जाए। इसके लिए मैं क्या डालने वाली हूँ, इसमें दो चम्मच पानी डालूँगी, जिससे कि ये मसाला अच्छे से भुन भी जाएगा और इसमें क्या है, तेल जल्दी से छोड़ देगा। दो चम्मच पानी डालने के बाद अब हम इसमें अच्छे से चलाएँगे। अगर आप आपका मसाला कढ़ाई में बार बार लगता है तो आप पानी भी यूज कर सकते हो। वैसे तो इसी पानी में ये मसाला अच्छे से भुन जाएगा और अच्छा कलर भी आ जाएगा और टेस्ट भी अच्छा आ जाएगा। उसके बाद मसाले को इसी तरह धीमी आंच पर चलाते हुए मैं अच्छे से भूनना है। मेरा मसाला भुन चुका था, तेल भी इसने छोड़ दिया है, तो इसमें डालने वाली हूँ मैं मटर। मटर मैंने डाल दी है। मटर डालने के बाद क्या करेंगे, इसमें मैं पनीर भी डाल दूँगी साथ में। और मटर और पनीर को हम मसालों के साथ पहले अच्छे से मिक्स कर देंगे और दो मिनट के लिए इसी तरह इसको छोड़ के पकाएंगे। मसाले के साथ अच्छे से मिक्स हो चुके हैं और इसी तरह पकाएंगे। इधर मैं ठंडा पानी यूज नहीं करना है, मैंने यहाँ पे गुनगुना पानी यूज कर लिया, तो जितना पानी हमें चाहिएगा उतना ही डालेंगे। इधर मैंने सिर्फ दो कटोरी पानी डाला है। याद रखिएगा यहाँ पे आप गुनगुना ही पानी डालिएगा, इससे क्या है, सब ठंडे पानी से सब्जी का टेस्ट चला जाता है, लेकिन गुनगुने पानी से सब्जी का टेस्ट वही रहता है। तो गुनगुना पानी डालने के बाद अब इसको हम बॉयल होने तक पकाएंगे, जब तक कि इसमें उबाल ना आ जाए। तो थोड़ा सा हम ढक देंगे इसको, पूरा नहीं ढकना है हमें सब्जी को। अब थोड़ा सा ढकने के बाद देखिए हमारी सब्जी अच्छे से बॉयल होने लगी है। इसको करीब हम पाँच या दस मिनट तक इसी तरह पकाएंगे। गर्म पानी डालने से क्या है, बॉयल जल्दी से आने लगते हैं इसमें। उसके बाद देखिए इसी तरह से चलाते हुए हमें सब्जी को बनाना है। मेरी सब्जी को दस मिनट हो चुके हैं, अच्छे से पक चुकी है। तो अब हम इसको निकाल लेंगे एक बर्तन में। बर्तन में निकालने के बाद अब इसमें लास्ट में हम डालेंगे garam masala और kasuri methi। इधर मैंने एक चम्मच के करीब kasuri methi डाल दी है और आधा चम्मच के करीब डाल दिया है garam masala. सब्जी बिल्कुल सिंपल तरीके से बन के तैयार हो गई है। आप चावल के साथ, रोटी के साथ, पूड़ी के साथ जैसे भी खाना खाओ खा सकते हो। मेरी ये वाली रेसिपी ज़रूर ट्राई करके देखिए। अगर रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा मेरी रेसिपी आपको कैसी मिली। जब तक।